है ना, बहुत ही शानदार, मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी टमाटर का पाउडर। तो आप इस तरीके से टमाटर का पाउडर बनाइए, मेरी मानिए कि आपके काफ़ी पैसे भी बचत होंगे, आप सब्जी में वो ही टेस्ट ला पाएँगे जो टेस्ट आप टमाटर के महँगे होने पर नहीं ला पाते हैं। हेलो एवरीवन, मैं अभिलाषा शर्मा आपके अपने चैनल अभिलाषा किचन में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम टमाटर का पाउडर बना के तैयार करेंगे। ये पाउडर बहुत ही काम की चीज़ होती है। अभी तो मार्केट में टमाटर बहुत ही सस्ते हो रहे हैं, अंदाज से शायद 10 या 15 रुपए किलो। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि एक ऐसा सीज़न आता है जब टमाटर 50, 60 या 80, 90 तक भी चले जाते हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि हम जल्दी सी बहुत सारी क्वांटिटी में टमाटर ख़रीद नहीं पाते हैं। तो हम क्यों ना जब टमाटर सस्ते हों तो हम इसे इसका पाउडर बना के रख लें, तो यह बिल्कुल टमाटर के जैसे ही टेस्ट देगा। वो ही टमाटर वाला जो स्वाद होता है वो ही टमाटर का स्वाद हमें टमाटर के पाउडर से मिलेगा। यह हमारे किचन की बहुत ही उपयोगी चीज़ होती है। तो चलिए आज हम तैयार करते हैं टमाटर का पाउडर बनाना। तो यहाँ पर मैंने बहुत सारे रेड टमाटर लिए हैं। आपको टमाटर का पाउडर बनाना हो तो आप बिल्कुल रेड टमाटर ही लीजिए। इनको मैंने अच्छी तरीके से धो लिया था, यानी कि इन्हें आधी से एक घंटे तक मैंने पानी में डुबो के रखा था, क्योंकि आजकल आपको पता है कि मार्केट में से सब्जियां लाने के बाद में उसे एक से डेढ़ घंटे तक पानी में रखना पड़ता है, क्योंकि अभी कोरोना का बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्ट हो रखा है। तो हम, हमारी सावधानी ही हमारे पास है। तो हमने क्या किया है कि इसमें एक पिंच मीठा सोडा डाल करके इसे आधे घंटे के लिए पानी में डुबो के रखा था। उसके बाद में हमने इन्हें पानी से बाहर निकाल लिया है हमने इन्हें और अच्छी तरीके से इसे पोंछ लिया है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं टमाटर का पाउडर बनाना। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि हमें एक टमाटर लेना है और टमाटर को छोटे-छोटे राउंड पीसेस में, यानी कि पतले-पतले राउंड पीसेस में काट लेना है। तो इस तरीके से हमें सारे टमाटरों की स्लाइस कर लेनी है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने सारे टमाटर काट लिया है और एक एक स्लाइस को हम इस पे इस तरीके से रखेंगे, जिससे कि टमाटर को सूखने में कोई दिक्कत नहीं हो। आप चाहो तो थाली पर बटर पेपर भी बिछा करके और फिर आप टमाटर सुखा सकते हो। तो आप यहाँ पे देख सक रहे हैं मैंने सारे टमाटरों को इस तरीके से पतले पतले स्लाइस में करके और थाली में सुखा दिया है और इन्हें तीन से चार दिन तक या जो भी चार से पाँच दिन जितने भी लगे, यह टमाटर बिल्कुल अच्छी तरीके से ड्राई होने चाहिए। हमें इनको धूप में रख देना है। जहाँ पे भी आपके पास धूप आती हो, यानी कि आपकी बालकनी में या छत पे, जहाँ भी आपके पास जगह हो धूप आने की, आप इनको धूप में रख दीजिए। तो फ्रेंड्स, चार दिन हो गए हैं टमाटर को काट करके सुखाए हुए और ये देखिए धूप में ये कुछ इस तरीके से हो गए हैं। तो आप इसे घबराइएगा नहीं, ये ब्लैक कलर नहीं हुआ है, टमाटर सूखने के बाद में ऐसे ही हो जाते हैं। <coughs> मैंने दोनों प्लेटों के टमाटर को प्लेट से निकाल करके और एक ही जगह कर लिया है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से सूख चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि एक मिक्सी जार लेंगे और इनका पाउडर बनाएँगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा मिक्सी जार थोड़ा बड़ा है और मैंने थोड़ा सा ही पाउडर बनाया है क्योंकि मेरे पास पाउडर बना हुआ ऑलरेडी रखा था। तो ये थोड़ा दरदरा सा पीसा है, यानी कि पाउडर तो हो गया है, बट इसमें जो ऊपर के छिलके हैं वो नहीं पीस पाए हैं। तो मैं यहाँ पे इसे छानूँगी नहीं, आप चाहो तो इसे छान करके और कोई एयर टाइट कंटेनर में भर करके आप इसे रख सकते हैं। तो ये देखिए कितना फटाफट पाउडर बनाकर बन करके तैयार हुआ है। तो आप इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में भर करके फ्रिज में रख लीजिए, ये आपका तीन चार महीने तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये टमाटर के पाउडर की रेसिपी? तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। है ना बहुत ही शानदार, मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी टमाटर का पाउडर।
स्क्रीन के बीच में जो मेरी फ़ोटो आपको दिख रही है, उस पर क्लिक करके मेरे चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
तो आप इस तरीके से टमाटर का पाउडर बनाइए। मेरी मानिए कि आपके काफ़ी पैसे भी बचत होंगे, आप सब्जी में वो ही टेस्ट ला पाएँगे जो टेस्ट आप टमाटर के महँगे होने पर नहीं ला पाते हैं।
यह बिल्कुल फ्री है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.
तो फ्रेंड्स, इस तरीके से पाउडर बनाइए।